Welcome to my SPD online study channel. देखिए, इस चैनल के माध्यम से आपको Airforce X और Y group का Physics का mock test और English का mock test कराए जाते हैं, जो आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा बेनिफिट साबित होगा। इस mock test में आपको एक से एक क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जो सीधे आपके एग्जाम में वहाँ पे भी इसी तरह इसी टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। सो बिना टाइम वेस्ट के हम लोग इस mock test को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला mock test देखिए, वहाँ पे mock test 3 हो चुका है, ये mock test number शायद 4 है। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, एक मोटर पंप की शक्ति 2 किलोवाट है, वह कितना पानी प्रति मिनट 10 मीटर की ऊंचाई तक उठा सकता है। देखिए, the power of a motor pump is 2 kilowatt, how much water can be lift up to a height of 10 metres per minute. देखिए, यहाँ पे हम लोग को बताना है कि एक मोटर पंप की शक्ति 2 किलोवाट है, वह कितना पानी प्रति मिनट 10 मीटर की ऊंचाई तक उठा सकता है। तो सबसे पहले इसका हम लोग फार्मूला जानते हैं कि P बराबर W by T। P हम लोग का दिया है 2 किलोवाट, तो 2 किलोवाट को हम लोग चेंज करें, 2 गुने 10 की पावर 3 किलो को चेंज कर दिए वाट में। और यहाँ पे देखिए W बराबर mgh हम लोग लिख सकते हैं, W बराबर mgh और T को T रहने देंगे। यहाँ पे बोल रहा है वह कितना पानी प्रति मिनट, यानी m हम लोग फाइंड करना है। 10 मीटर की ऊंचाई h दिया है और g का मान दिया है और t का मान भी दिया है, प्रति मिनट बोल रहे हैं, तो यहाँ पर t का मान 60 हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे 2 into 10 to the power 3 equal to m हम लोग को फाइंड करना है, g दिया है 10 और h दिया है 10 और t है 60। तो हम यहाँ पे 1 0 से 1 0 यहाँ पे काट देंगे, यहाँ से 1 0 से यहाँ पे 1 0 काट देंगे और 6 से उसमें इंटू कर देंगे, तो हम लोग का m का जो मान फाइंड होगा वो आ जाएगा 1200 kg। आप आराम से इसे देख सकते हैं। आराम से 1200 kg इसका आएगा। एम मोटर पंप की शक्ति 2 किलोवाट है, वो कितना पानी प्रति मिनट 10 मीटर की ऊंचाई तक उठा सकता है, तो इसका हो जाएगा 1200 kg। इसे आप ही फाइंड कर सकते हैं P बराबर W by T से। P का मान रखेंगे 2 गुने 10 के पावर 3, M निकालना है हम लोग को, G का मान दिया है 10 न्यूटन और H का मान भी दिया है 10 मीटर, T का मान दिया है 60 वह कितना प्रति मिनट यानी 60 से हम लोग नीचे भाग दे देंगे, डिवाइड देंगे, तो यहाँ से हम लोग का निकल जाएगा कि कितना kg तक पानी वो उठा सकता है, तो 1200 kg। Next question देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यदि एक सरल लोलक की लंबाई 2% वृद्धि कर दे तब इसका आवर्तकाल होगा। If the length of a simple pendulum is increase by 2% then its periodic. 2% बढ़ जाएगा, 2% कम हो जाता है, 1% बढ़ता है या 1% कम होता है। देखिए यहाँ पर English में भी आपको दिखा दिया, increase by 2%, decrease by 2%, increase by 1% या डिक्रीज बाई 1%। देखिए इसको हम लोग आराम से फाइंड कर सकते हैं। हम लोग को पता है कि t बराबर 2 pi root under L upon G। हम लोग को यहाँ पर देखना है यदि एक सरल लोलक का लंबाई में 2% वृद्धि कर दीजिए, इसके लंबाई में यानी हम लोग यहाँ पे जो L है, अगर L में हम लोग वृद्धि करेंगे तो जाहिर सी बात है कि इसका आवर्तकाल भी इंक्रीज होगा, क्योंकि डायरेक्ट प्रोपोर्शनल है, T के डायरेक्ट समानुपाती है। तो यहाँ पर L का मान हम लोग 2% में वृद्धि कर देंगे तो यहाँ पे इसका होता है, देखिए आप लोग फिजिक्स पढ़ते हैं उतना तो पता होगा, delta T by T into 100 equal to 1 by 2 delta L into L into 100। देखिए T directly यहाँ पर देखिए हम लोग देखेंगे तो T directly proportional है रूट L के, तो यहाँ पे रूट को हम लोग 1/2 यहाँ पर लिख दिए और delta L by L into 100 लिख दिए। और यहाँ पर देखिए डेल्टा T यानी यहाँ से हम लोग का फाइंड हो जाएगा delta L by L into 100 का मान कितना दिया है, इसका मान दिया हम लोग का 2%। तो जब हम इसे काटेंगे तो 1 आ रहा है, यानी 1%, यानी 1% में वृद्धि होगी। वृद्धि इसलिए होगी क्योंकि यहाँ पर T समानुपाती है रूट L के। सो यहाँ पर आंसर ए कितना होगा, 2% बढ़ता है, 2% कम होता है, 1% बढ़ता है। सो आपका answer C will be right. देखिए T equal to 2 pi root under L upon G होता है। यहाँ पर हम लोग इस तरह इसको फाइंड कर सकते हैं, इसे आप आराम से फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। बोल रहा है एक वस्तु ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकी जाती है, an object is throw vertically upwards. यदि वायु प्रतिरोध की गणना की जाए, if the air resistance is to be calculated the time in which this object goes up, तो जिस समय में वह यह वस्तु ऊपर जाती है। एक बार फिर से पढ़ते हैं, एक वस्तु ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकी जाती है, यदि वायु प्रतिरोध की गणना की जाए तो जिस समय में यह वस्तु ऊपर जाती है नीचे आने में लगे समय के बराबर होता है, नीचे आने में लगे समय से कम होता है, नीचे आने में लगे समय से अधिक होगा, या नीचे आने में लगे समय से दुगुना होगा। देखिए इसका आंसर होगा, आपको बता दें बी होगा। अब बी कैसे होगा बता रहे हैं। एक वस्तु को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकी जाती है, यदि वायु प्रतिरोध की गणना की जाए, अब जब वायु प्रतिरोध की हम लोग गणना करेंगे तो जब वस्तु को ऊपर फेंकेंगे और जब वो नीचे आएगा तो हवा के विरुद्ध के कारण उसको ऊपर से नीचे गिरने में टाइम लगता है, तो टाइम बढ़ जाता है, जिससे कारण बोल रहा है कि नीचे आने में लगे समय से कम होगा। जैसे ऊपर फेंकेंगे तो उसका टाइम कम होगा नीचे आने में लगे समय से। So answer B will be right. कोई भी वस्तु को हम लोग अगर वायु के उपस्थिति में फेंकते हैं तो नीचे आने में जो समय लगता है वो ऊपर आने में लगे समय से अधिक होता है। तो यहाँ बोल रहा है नीचे आने में लगे समय से कम होगा, तो वस्तु को जो ऊपर फेंकेंगे उसका समय कम होगा और नीचे आने में जो समय होता है वो ज़्यादा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते, द्रव का प्रमुख लाक्षणिक गुण होता है। Major symptomatic properties of fluids, elasticity, fluidity, तरलता, आकारहीनता या आयतन संरक्षण। देखिए आपका ये आपका SSR AA में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। देखिए यहाँ पर प्रीवियस ईयर भी क्वेश्चन होगा आपको, मतलब मोस्ट टारगेट क्वेश्चन जो एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं बिल्कुल वही क्वेश्चन होगा। और आप इस वीडियो को देखिए, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा क्योंकि इसी से क्वेश्चन देखिएगा आपको देखने को मिलेगा। इसका आंसर हो जाएगा डी, आयतन संरक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक कण आवर्तकाल 8 सेकेंड एवं आयाम 4 सेंटीमीटर के साथ सरल आवर्त गति कर रहा है, तो कण के मध्य स्थिति को पार करने में 2 सेकेंड बाद इसकी चाल ज्ञात करें। यानी हम लोग को इसका भी फाइंड करना है। एक कण आवर्तकाल, a particle is doing simple periodic motion with a period of 8 seconds and dimension 4 centimeter. After 2 seconds of crossing the mean position of the particle, find its speed. तो सबसे पहले इसका हम लोग फार्मूला देखेंगे, v बराबर a omega, v बराबर a omega cos omega t। Okay, हम लोग सबसे पहले देखें v बराबर a omega cos omega t। यहाँ पे हम लोग को a का मान दिया हुआ है, a का मान दिया, एक कण आवर्तकाल 8 सेकेंड, आयाम 4 सेकेंड है, 4 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर हम लोग देंगे। ओमेगा का मान लिखेंगे 2 पाई बाई टी। यहाँ पे टी दिया है हम लोग का कैपिटल, ये टी हम लोग को दिया है 8 सेकेंड, आवर्तकाल 8 सेकेंड है। और स्मॉल टी जो है हम लोग का दिया निकालना है, कण के माध्य स्थिति को पार करने में 2 सेकेंड बाद इसकी चाल ज्ञात करिए, यानी स्मॉल टी हम लोग का दिया है 2 सेकेंड। देखिए यहाँ पर आप मोस्ट इंपॉर्टेंट कराया जाना है, देखिए इस तरह के क्वेश्चन आप कभी नहीं बनाए होंगे। सो आप इस वीडियो को देखिए और क्वेश्चन को खुद से ट्राई कीजिए बनाना। V बराबर a omega cos omega t। यहाँ पर देखिए हम लोग a के जगह पे 4 रख दिए, 4 सेंटीमीटर, a के जगह पे हम लोग 1 मिनट, 4 2 pi by T, omega की जगह पे 2 पाई बाई टी हम लोग रख दिए और कॉस को कॉस लिख दिए, ओमेगा की जगह पे 2 pi by T into T. अब यहाँ पर हम लोग जो हम मान रखेंगे, यहाँ पे 4 हो गया, यहाँ पे 2 पाई बाई टी का मान है 8, यहाँ पे कॉस 2 पाई बाई टी का मान है 8 इंटू स्मॉल टी का मान है 2। तो देखिए सबसे पहले ये 2 दूनी यहाँ पे हम लोग काट देंगे, 4 दूनी 8, तो यहाँ पे देखिए पाई बाई 2 आ रहा है। तो कॉस यहाँ पे डायरेक्ट हम लोग इससे देखेंगे कॉस पाई बाई 2 का मान कितना होता है, कॉस पाई बाई 90 का मान यानी कॉस 90 का मान होता है 0। तो कॉस 90 का मान यहाँ पे जब 0 हो गया तो इसका जो आंसर आएगा वो भी 0 आएगा, क्योंकि यहाँ पे 0 निकल रहा है, क्योंकि यहाँ से हम लोग जब एंगल फाइंड करेंगे कॉस पाई बाई 2 का मान आता है 0, तो यहाँ पर भी हम लोग का जो चाल होगा वो 0 हो जाएगा। देखिए सबसे पहले हमने एक कण आवर्तकाल 8 सेकेंड एवं आयाम 4 सेंटीमीटर के साथ सरल आवर्त गति कर रहा है। तो सबसे पहले हम लोग ये फॉर्मूला लगाएंगे, v बराबर a omega cos omega t। A omega cos omega t हम लोग देखेंगे, ए का मान दिया है ओमेगा बराबर 2 pi by T, capital T का मान दिया है 8 सेकेंड यानी यही आवर्तकाल है, और ओमेगा फिर यहाँ पे लिखेंगे 2 pi by T into T, small T का मान दे रहा है 2 सेकेंड बाद, यानी स्मॉल टी का मान दिया है। और जब इसे हम लोग फाइंड करेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा 0। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक दो सदिश ए और बी एक दूसरे से कोण क्यू पर झुकी है, यदि इसका परिमाण सी हो तो क्यू का मान ज्ञात करें। दिया हुआ है कि ए बराबर बी बराबर सी। तो चलिए हम लोग अगर ए बराबर बी बराबर सी दिया है तो हम लोग इसे 1 भी मान सकते हैं। मान लेंगे कि ए बराबर बी बराबर सी बराबर 1 दिया है, क्योंकि तीनों बराबर है। तो इसका परिमाण दिया है कि इसका पर सी बराबर दिया है आपका ए प्लस बी, आपका परिमाण दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि देखिए two vectors are A and B are inclined to each other at an angle Q. If its magnitude is C, find the value of Q given that mod of A बराबर mod of B बराबर mod of C। तो mod of A बराबर mod of B बराबर mod of C equal to हम लोग 1 मान लेते हैं। तो यहाँ पर अब जब हम लोग देखेंगे तो C square बराबर sorry C equal to root under A square B square plus 2ab cos Q। Cos Q हो गया यहाँ पे A square plus B square plus 2ab cos theta होता है, यानी कि क्यू कोण पर झुकी हो या थीटा कोण पर झुकी, हम लोग को थीटा का मान फाइंड करना है। तो हम लोग थीटा का मान फाइंड करना है, तो मान लीजिए यहाँ पे हो जाएगा C square equal to C square equal to A square plus B square plus 2ab cos Q। देखिए सी स्क्वायर की जगह पे हम लोग 1 भी रख सकते हैं, 1 1, बी स्क्वायर की जगह भी 1 रखेंगे और यहाँ पे 2 cos Q। जब इसे हम लोग फाइंड करेंगे तो देखिए 1 से 1 कट गया, 1 प्लस 2 cos theta है तो 2 cos theta बराबर -1, तो cos theta बराबर -1/2। अब cos कितना का मान -1/2 आता है, तो cos 120 का मान -1/2 आता है। तो आपका आंसर होगा, देखिए इसका आंसर होगा ए, आपका cos 120 का मान -1/2 आएगा। आप इसे आराम से फाइंड भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक समान त्वरण से गतिशील एक पिंड का वेग 2 सेकेंड में 40 मीटर प्रति सेकेंड तथा 4 सेकेंड में 8 मीटर प्रति सेकेंड है, तो पिंड का प्रारंभिक वेग ज्ञात करें। पिंड का प्रारंभिक वेग हम लोग को ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम लोग एक समान त्वरण से गतिशील the velocity of a body moving with the same acceleration is 40 metre प्रति सेकेंड in 2 seconds and 80 metre प्रति second in 4 second. Find the initial velocity of the body. देखिए सबसे पहले हम लोग इसका एक्सेलरेशन निकालेंगे। एक्सेलरेशन होता है वेग में परिवर्तन की दर को एक्सेलरेशन बोलते हैं। तो यहाँ पे एक्सेलरेशन हम लोग फाइंड करेंगे तो 80 मीटर प्रति सेकेंड है, 80 माइनस 40 डिवाइड बटा 4 माइनस 2। तो सबसे पहले यहाँ पे एक्सेलरेशन हम लोग निकालें तो एक्सेलरेशन आ गया 20 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, 20 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर यहाँ पर आ गया। अब हम लोग को पता है v बराबर u plus at। हम लोग को सबसे पहले ये इनिशियल वेलोसिटी फाइंड करना है। V हम लोग का 40 मीटर प्रति सेकंड दिया हुआ है, जो u है हम लोग को फाइंड करना है। A दिया है हम लोग निकाल लिए हैं 20 मीटर प्रति सेकंड, और जो t है वो t यानी इनिशियल 2 सेकंड है, प्रारंभिक तो 2 ही सेकंड होगा, उसके बाद ना 4 सेकंड। तो सबसे पहले प्रारंभिक हम लोग समय जो स्टार्टिंग में जो समय है वो 2 सेकंड है, तो यहाँ पे हम लोग 2 लिख देंगे। तो 40 equal to u plus 20 into 2। तो यहाँ पे जो u है हम लोग का इनिशियल वेलोसिटी है जो फाइंड हो जाएगा, तो 20 दूनी 40 और ये 20 दूनी 40 दोनों कट गया, तो u बराबर यहाँ पे आया 0। तो यहाँ पे 0 मीटर प्रति सेकंड यानी initial velocity will be a। इसका आंसर हो जाएगा ए। हम लोग आराम से फाइंड किए, एक समान त्वरण से गतिशील एक पिंड का वेग 2 सेकेंड में 40 मीटर प्रति सेकंड तथा 4 सेकंड में 80 मीटर प्रति सेकंड है, तो पिंड का प्रारंभिक वेग ज्ञात करें। तो पिंड का सबसे पहले हम लोग एक्सेलरेशन निकाल दिए, 80 माइनस 40 बटा 4 माइनस 2, तो हम लोग का एक्सेलरेशन 20 मीटर प्रति सेकेंड आ गया। अब v बराबर u plus at से निकालेंगे तो इसका इनिशियल वेलोसिटी हम लोग देखिए v हम लोग 40 मीटर प्रति सेकेंड लिख दिए, u हम लोग को फाइंड करना है, a हम लोग निकाल चुके हैं 20 मीटर प्रति second square and t दिया है वहाँ पे 2 सेकेंड, तो 2 सेकेंड यहाँ पे रख देंगे तो इनिशियल वेलोसिटी will be 0 हो गया। आप इसे आराम से फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक पिंड द्वारा लगाया गया बल, एक पिंड द्वारा लगाया गया बल सदिश F बराबर 6i minus 8j plus 10 के द्वारा प्रदर्शित होता है तथा इसका त्वरण 1 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है, तो पिंड का द्रव्यमान क्या है? पिंड का द्रव्यमान हम लोग को फाइंड करना है, तो हम लोग को पता है the force exerted by a body is represented by the vector F equal to 6i minus 8j plus 10k and its acceleration is 1 meter प्रति second square. What is the mass of the body? देखिए यहाँ पे हम लोग देखेंगे F equal to होता है m upon a, m upon a होता है, तो हम लोग को m find करना है। F दिया है 6i minus 8j, 6i minus 8j plus 10k, ये दिया है m by ए हो गया। A का मान जब हम लोग रखेंगे 1 तो यहाँ पर हो जाएगा 6i m का मान प्लस माइनस 8, सॉरी 6i minus 8j plus 10k, ये हो गया आपका। उसके बाद हम लोग देखिए कि a का मान हम लोग रख दिए 1, तो यहाँ पर m बराबर 6i minus 8j plus 10 का। अब इसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे, इसका जब मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो इसका रूट में होगा 6 6 जा 36 प्लस 8 8 जा 64, उसके बाद 10 10 जा 100, यहाँ पे 100 हो गया। 100 होने के बाद सबसे उसके बाद हम लोग जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो इसका आंसर आएगा 10√2। आप इसे फाइंड भी कर सकते हैं आराम से। सबसे पहले हम लोग एक पिंड द्वारा लगाया गया बल सदिश, तो F equal to ma होता है, तो F का मान रख दिया हम लोग 6i minus 8j plus 10 के बटा A का मान हो गया 1 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर दिया है, तो 1 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर रख देंगे तो 6i minus 8j plus 10k, 10k लिखने के बाद उसके बाद हम इसका मैग्नीट्यूड निकाल देंगे तो इसका आंसर आ जाएगा 10√2 kg। So answer A will be right. आप आराम से इसे फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला है, तैरते हुए पिंड के अस्थायी संतुलन के लिए इसका प्लवन केंद्र होना चाहिए। For permanent equilibrium of a floating body it should have a floating centre.
It should be have a floating centre. इसके गुरुत्व केंद्र के ऊर्ध्व दिशा में ऊपर, इसके गुरुत्व केंद्र से ऊर्ध्वाधर नीचे, इसके गुरुत्व केंद्र के साथ क्षैतिज रेखा पर, या डी होगा कभी भी कहीं भी हो सकता है। देखिए यहाँ पे बोल रहा है for permanent equilibrium of a floating body it should have a floation centre upward in vertical direction from its centre of the gravity, या बी होगा vertical downward from its centre of gravity, या सी होगा horizontal line with the centre of gravity, या समवेयर can also be. देखिए इसका जो आंसर होगा हम आपको बता दें कि इसका आंसर जो होगा इसके गुरुत्व केंद्र से ऊर्ध्वाधर दिशा में ऊपर की ओर। So answer A will be right. आप इसे याद कर लीजिएगा क्योंकि अगर देखिए तैरते हुए पिंड के अस्थायी संतुलन के लिए इसका प्लवन केंद्र होना चाहिए इसके गुरुत्व केंद्र से ऊर्ध्वाधर दिशा में ऊपर। So answer A will be right. Next question हम लोग देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। जिस क्षण प्रक्षेप द्वारा प्राप्त ऊंचाई अधिकतम है, जिस क्षण प्रक्षेप द्वारा यानी प्रोजेक्टाइल मोशन का बात कर रहे हैं, जिस क्षण प्रक्षेप द्वारा प्राप्त ऊंचाई अधिकतम है उस क्षण निम्न में से क्या अधिकतम होगा? परास अधिकतम होगा, उड़ान काल यानी उड्डयन काल अधिक होगा, प्रक्षेप का ऊर्ध्व के साथ कोण होगा, या उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए यहाँ पे बोल रहे हैं the moment the height reached by the projection is maximum, which of the following will be maximum at the moment? Range, flight time, angle of projectile with value vertically, none of the above. तो इसका आंसर होगा फ्लाइट टाइम, उड्डयन काल इसका बढ़ जाता है जब इसका the moment of height reached by the projectile in maximum. अगर कोई भी वस्तु को हम लोग मैक्सिमम ऊंचाई तक फेंकेंगे तो उसका समय भी बढ़ जाता है। So answer B will be right. आप इसे फार्मूला से भी फाइंड कर सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी कॉन्सेप्ट से आप याद कर सकते हैं कि कोई भी वस्तु का अगर वो वस्तु ज़्यादा ऊंचाई तक जाएगा तो उसका समय भी बढ़ जाता है, उसका समय भी ज़्यादा होगा, और जो वस्तु कम ऊंचाई तक जाता है उसका समय कम होगा। आप आराम से इसे सेंस से अपने निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्या बोल रहे हैं। If air resistance is assumed to be negligible in projectile motion then horizontal motion is. प्रक्षेप गति में यदि वायु प्रतिरोध को नगण्य माना जाए तो क्षैतिज गति होती है, स्थिर त्वरण से, स्थिर वेग से, परिवर्तित त्वरण से या स्थिर मंदन से। तो आपका आंसर हो जाएगा बी, स्थिर वेग से। प्रक्षेप गति में यदि वायु प्रतिरोध को नगण्य माना जाए तो क्षैतिज गति हमेशा कांस्टेंट होती है, यानी horizontal velocity will be always constant, हमेशा कांस्टेंट होता है। So answer B will be right. Next question हम लोग देखते हैं।
प्रक्षेप पथ के सर्वोच्च बिंदु पर प्रक्षेप का वेग का त्वरण की दिशाएं होंगी। पूरा कि projectile at the highest point of the path, the direction of acceleration of the projectile class will be perpendicular, mutually parallel, inclined at 45 degree to each other, या डी मान लीजिए नॉन ऑफ the above, इसमें से नॉन मान लीजिए। तो इसका देखिए इसका आंसर होगा कि बोल रहे हैं कि प्रक्षेप पथ के सर्वोच्च बिंदु पर प्रक्षेप के वेग का त्वरण की दिशाएं होंगी। देखिए अगर हम कोई भी वस्तु को फेंकते हैं तो जब प्रोजेक्टाइल मोशन करता है तो ऐसे होगा, यानी जो यहाँ पे हाईएस्ट पॉइंट है, हाईएस्ट पॉइंट में एक्सेलरेशन नीचे लगेगा जी, जिसे गुरुत्वीय त्वरण बोलेंगे, और वेलोसिटी जो है आपका इस दिशा में लगेगा। तो यहाँ पे जो एंगल बनेगा वो बनेगा 90 डिग्री, यानी दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे। So answer A will be right. जब कोई भी वस्तु को हम लोग ऊपर फेंकेंगे तो प्रोजेक्टाइल मोशन में, अगर देखिए प्रोजेक्टाइल मोशन में होता है तो जी का मान जो है वो नीचे की तरफ लगेगा और जो वेलोसिटी उसका होगा वो इस साइड में लगता है। तो इसका जो दोनों के बीच जो एंगल बन रहा है वो बन रहा है 90 degree. So answer A will be right. देखते हैं छिद्र से द्रव के बाह्य प्रवाह की दर निर्भर नहीं करती है। The rate of outflow of fluid from the orifice does not depend on the radius of the orifice, on the height of the column of fluid, on the gravitational acceleration, on the density of the fluid. तो इसका आंसर हो जाएगा डी, द्रव के घनत्व पर वह निर्भर नहीं करता है। तो answer D will be right. Next question देखते हैं, जूल सेकेंड मात्रक होता है। जूल सेकेंड आपका मात्रक किसका होता है? जूल सेकेंड जिसका मात्रक होता है वो है कोणीय संवेग का। कोणीय संवेग का जो मात्रक होता है वो जूल सेकेंड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, सरल आवर्त गति करता हुआ एक कण जब माध्य स्थिति से गुजरता है तो इसकी स्थिति ऊर्जा अधिकतम होती है, गतिज ऊर्जा अधिकतम होती है, गतिज ऊर्जा न्यूनतम होती है, या डी एक्सेलरेशन is maximum, या त्वरण इसका अधिकतम होता है। तो देखिए इसका हम बता दें आपको, बोल रहा है कि a particle with simple periodic motion when passing through the mean position has, तो देखिए इसका kinetic energy will be maximum होता है, क्योंकि माध्य स्थिति में उसका भी बराबर काइनेटिक एनर्जी मान लीजिए आपका होता है के बराबर half m omega, kinetic energy बराबर half m omega square A square minus x square. ये है आपका काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला। तो माध्य स्थिति में x बराबर 0 होता है, तो x बराबर 0 होता है यहाँ पे, तो इसका काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगा, क्योंकि ये जब 0 हो गया तो ए स्क्वायर में से कुछ हम माइनस नहीं किए हैं, जब कुछ हम माइनस नहीं किए तो यहाँ पे इसका मैक्सिमम हम लोग का मान आ जाएगा, यानी गतिज ऊर्जा अधिकतम होगी, तो kinetic energy will be maximum. Potential energy इसलिए इसका अधिक नहीं होगा क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला आप लोग को पता है, u बराबर half m omega square x square. तो पोटेंशियल एनर्जी के यहाँ पे जो माध्य स्थिति में x का मान होता है 0, तो इसका पोटेंशियल एनर्जी भी 0 हो जाएगा। तो इसमें पूछ रहा है कि इसका मान अधिकतम होता है तो काइनेटिक एनर्जी का मान अधिकतम होता है। So answer B will be right. तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी 0 होता है, माध्य स्थिति में पोटेंशियल एनर्जी 0 होता है और काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होता है, और एक्सेलरेशन भी 0 होता है माध्य स्थिति में, और वेलोसिटी मैक्सिमम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सरल लोलक के लिए एल और टी, सरल लोलक के लिए एल एवं टी का ग्राफ होगा, एल एवं जो टी का ग्राफ होगा वो होगा parabola. So answer A will be right. सरल लोलक के लिए एल एवं टी का ग्राफ होगा परवलय। For simple pendulum the graph of L and T will be parabola. देखिए इसे आप याद कर लीजिएगा। टक्कर के बाद जब दो वस्तुएं परस्पर जुड़ जाती हैं तो यह टक्कर होती है, आंशिक प्रत्यास्थ, प्रत्यास्थ या अप्रत्यास्थ या उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए after a collision when the two object are joined together this collision occurs. बोल रहे after a collision when two object are joined together this collision occurs on partial elastic, elastic, unpredictable या नन ऑफ the above. तो इसका जो आंसर होगा ये होगा अप्रत्यास्थ। टक्कर के बाद जब दो वस्तुएं परस्पर जुड़ जाती हैं तो यह टक्कर होती है अप्रत्यास्थ। So answer C will be right. Next 90 number question देखते हैं हम लोग। 90 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, समान ऊंचाई से एक गोली नीचे की ओर गिराई जाती है तथा दूसरी गोली क्षैतिज दिशा में दागी जाती है तो ये पृथ्वी पर पहुंचेगी। एक के बाद एक, एक ही समय में, प्रक्षेप पर निर्भर करेगा या इनमें से कोई नहीं। One bullet is dropped downwards at the same height and another bullet is fired in horizontal direction. It will reach the earth one after another at the same time. It will depend on the observer, none of these. तो इसका आंसर होगा B, at the same time, यानी वो एक ही समय में नीचे आएंगे। सो आंसर आपका जो आंसर होगा, सॉरी यहाँ पे ठीक है वन ऑफ the, ठीक है B at the same time, ठीक है। समान ऊंचाई से एक गोली नीचे की ओर गिराई जाती है तथा दूसरी गोली क्षैतिज दिशा में दागी जाती है, तो ये पृथ्वी पर पहुंचेंगी एक ही समय में। So answer B will be right. Next question देखते हैं, 20 नंबर क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे आपको most important question, target question जो होता है वही आपको यहाँ चुन चुन कर लाया गया है। The connecting hook के नियम, हुक का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन 20 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, हाँ, एवं एक हल्का एवं भारी पिंड की गतिज ऊर्जा समान है तो किसका समय अधिक होगा। तो देखिए इसका फॉर्मूला होता है पी स्क्वायर बराबर 2km। तो यहाँ पर बोल रहा है कि एक हल्का एक एवं भारी पिंड की गतिज ऊर्जा समान है, यानी जो के है वो सेम है। तो बोल रहा है किसका संवेग अधिक होगा, तो जाहिर सी बात जिसका द्रव्यमान अधिक होगा उसका संवेग भी अधिक होगा, क्योंकि P directly proportional है m के। यहाँ पर देख सकते हैं आप। तो जिसका द्रव्यमान अधिक होगा उसका संवेग भी अधिक होगा। तो जिसका द्रव्यमान ज़्यादा होगा तो यहाँ पर भारी पिंड का द्रव्यमान यानी भारी पिंड का, बोले किसका संवेग अधिक होगा तो भारी पिंड का यानी हैवी बॉडी का। So answer B will be right. यहाँ पर देखेंगे the kinetic energy of a light and heavy body is the same, whose momentum is more. Light A होगा लाइट बॉडी या बी होगा हैवी बॉडी या सी होगा बोथ are equal या डी होगा इंफॉर्मेशन इनसफिशियंट। आंसर ए आपका होगा बी हैवी बॉडी। हुक का नियम प्रमुख रूप से परिभाषित करता है। Hooke's law defines prominently stress, distortion, surrender point या इलास्टिसिटी लिमिट, प्रतिबल विकृति, समर्पण बिंदु या प्रत्यास्था सीमा। तो हुक्स लॉ जो डिफाइन करता है वह प्रत्यास्था सीमा को डिफाइन करता है। So answer D will be right. Next question देखते हैं। एक व्यक्ति एक घूम रही मेज पर हाथ मोड़े हुए बैठा है, यानी एक व्यक्ति घूम रही मेज पर हाथ मोड़े बैठा हुआ है, अचानक वह हाथ फैला लेता है तो मेज के कोणीय चाल में क्या होगा। A person is seated with the folded hand on a rotating table, suddenly he spread his hands, the angular speed of the table will be increase, decrease, nothing can be said, no change. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी, डिक्रीज। क्यों? क्योंकि जब वो हाथ फैला देता है तो उसका कोणीय संवेग घट जाता है, कम हो जाता है। आप कभी टीवी वगैरह में देखे होंगे जब कोई डांस करता है और जब वो घूम कर डांस करता है तो देखिएगा जब हाथ उसका जब हाथ फैला ही नहीं रहता है तो लगता है हम लोग को कि वो तेज़ गति कर रहा है, और जब हाथ वो फैला देता है तो हम लोग को लगता है कि वह कम, उसका जो स्पीड है वो कम हो गया है, तो उसी बोलते हैं जैसे। तो आप प्रैक्टिकल भी कर सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, क्योंकि जब हम लोग हाथ फैला देंगे तो उसका कोणीय संवेग कम हो जाएगा। इसलिए हो जाएगा क्योंकि वहाँ पे वायु प्रतिरोध के रूप में काम करने लगता है शायद, according to me. So answer B will be right. Next question देखते हैं 23 नंबर, न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का नियम लागू होता है। Newton's law of gravity applies केवल छोटी वस्तु पर, छोटी व बड़ी वस्तु पर, केवल बड़ी वस्तुओं पर, या इनमें से कोई नहीं। देखिए पूरा Newton's law of gravity applies only to a small object, to a small and large objects, only to large objects, to none of these। तो इसका आंसर होगा बी, इसका आंसर होगा B, to small and large objects, छोटी और बड़ी वस्तु दोनों पर कार्य करता है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका एम द्रव्यमान एल लंबाई व आर त्रिज्या के एक सिलेंडर का अपनी अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण, a cylinder of mass M, a cylinder of mass M, L length and radius is the moment of inertia about its axis। इसका आंसर होगा m r square by 2। इसका आंसर देखिए, जड़त्व आघूर्ण जो होता है रोटेशनल मोशन, रोटेशनल मोशन से सीधा आपका एक फार्मूला पूछ लिया जाता है। सो उसका आपका जितना फार्मूला उसे याद कर लीजिए, क्योंकि उससे एक फार्मूला जरूर पूछेगा। तो देखिए हम तो ST mock test से आपको हम करा देंगे, सारा फार्मूला आपको याद करा देंगे, लेकिन आप एक बार उससे रिवीजन भी करते रहिएगा जिससे आपको याद हो जाए। नेक्स्ट बोल देखते हैं, जड़त्व आघूर्ण एवं कोणीय त्वरण के गुणनफल को कहते हैं। देखिए जड़त्व आघूर्ण और कोणीय त्वरण के गुणनफल को कहा जाता है, इसे बोला जाता है बल आघूर्ण, क्योंकि टाउ बराबर होता है जड़त्व आघूर्ण को आई इंटू कोणीय त्वरण को लिखेंगे अल्फा, आई टाउ बराबर आई अल्फा। तो इसका आंसर होगा बल आघूर्ण। कोणीय संवेग इसलिए नहीं होगा, कोणीय संवेग एल बराबर होता है आई ओमेगा, ये कोणीय संवेग होता है और ये जो होता है बल आघूर्ण होता है। जड़त्व आघूर्ण एवं कोणीय त्वरण के गुणनफल को बोलते हैं बल आघूर्ण। सो आंसर आपका जो बी है वो राइट है। देखिए product of inertia moment and angular acceleration is called angular momentum, force moment, force या वर्क। तो आंसर हो जाएगा बी, फोर्स मोमेंट। देखिए यहाँ पे आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जा रहे हैं जो आपके एग्जाम में बिल्कुल ऐसे ही देखने को मिलेंगे। बिल्कुल आप मेरे पर विश्वास कीजिए, आपका आराम से आप आराम से एग्जाम दे सकते हैं, आराम से आपका फिजिक्स में नंबर गेन कर सकते हैं। सो अगर आपको यह वीडियो से कुछ हेल्प मिल रहा हो, अगर इस वीडियो को आपको अच्छा लग रहा हो, अगर आपको वीडियो से कुछ ज्ञान मिल रहा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए, जिससे कि और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे कि हम अगला वीडियो आपको अपलोड करें तो सबसे पहले आपको मिले। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।